हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं हरीश Abhipsa Education For Excellence की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। तो बच्चों, जैसा कि हमने अंतिम जो चैप्टर है कक्षा दसवीं विज्ञान का रसायन शास्त्र के अंतर्गत आने वाली, उसका डिस्कशन का आरंभ कर दिया था। एमसीक्यू जितना क्वेश्चन था उस पर बात कर ली रखी थी और साथ ही साथ कुछ कुछ बेसिक्स क्या क्या पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में, इसका जानकारी भी आपको दे रखा था भाई। और मैं जो है कक्षा दसवीं विज्ञान का जो पोर्शन बचा हुआ है रसायन शास्त्र का, उसको आज कंप्लीट करने वाला हूँ भाई। आज कंप्लीट मतलब कुछ दिनों में कंप्लीट करने वाला हूँ। इसी कड़ी की शुरुआत मैं करना चाहूंगा एक होमवर्क क्वेश्चन पे, जो मैं आपको दे रखा था लास्ट वाले लेक्चर में। एक नंबर का जब एमसीक्यू डील कर रहा था मैं, तो आपको ये बताया था मैं कि जो आपके क्या है उच्च वसीय अम्ल है साबुन के, वो किससे मिलकर बना होता है, कौन से लवण से मिलकर बना होता है, या फिर कैसे जो लवण बनता है वो किससे मिलकर बना होता है। तो उसमें आपको मैं ऑप्शन दिया नहीं था क्योंकि वो क्या था, रिक्त स्थान था। उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में किए हो नहीं किए हो मैं नहीं देखा हूँ भाई, लेकिन आपको करने बोला था मैं, लेकिन फिर भी मेरा काम है आपको आंसर बताना। तो मैं ये सोचूंगा कि आप वो पढ़े होंगे, देखे होंगे और थोड़ा सा दिमाग लगाए होंगे, तो मैं आंसर दे देना चाहूँगा। अगर आप सोचे होंगे तो भी अच्छी बात है, लेकिन नहीं सोचे होंगे तो बुरी बात है भाई। हाँ, तो क्या होता है वो, कौन सा लवण होता है भाई? वो होती है सोडियम लवण होती है। किसका भाई? ये आपका होमवर्क था, ये उसका आंसर है। अब ये क्या था, होमवर्क नंबर एक। अब होमवर्क नंबर दो क्या था भाई, कि जो पानी गर्म करते हो उसमें कुछ पपड़ी जम जाती है, अविलेय कुछ पपड़ी जमती है, वो क्या है, ये क्वेश्चन था। मैं नहीं दिया था क्योंकि टफ था, है ना, आंसर नहीं दिया था, टफ लगा मेरे को, क्योंकि आपको ये देना पड़ेगा, आपको दिमाग लगाना है करके। लेकिन उसी के मैं आंसर देना चाहूंगा। मैं बता दूं कि वो जो आपको दिखाई देता है गर्म करने पर, उसको क्या बोलते हैं भाई, उसको बोलते हैं कार्बोनेट। क्यों भाई, वो जो क्या कारण है कि वो जम रहा है, क्या कारण है वो आपको अलग से मिल रहा है, वो कार्बोनेट ही है जो क्या हो रहा है, गर्म करने पर खत्म नहीं हो रहा है, वो अलग से दिख रहा है। ठीक है, तो ये दोनों का आंसर मैं दे दिया हूं। अब मैं शुरुआत करता हूं इकाई थ्री का चैप्टर नंबर सेवनटीन का दो अंक वाले प्रश्न के बारे में डिस्कशन करना। चलो ठीक है भाई, यहाँ तक की बात समझ में आई तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं, जो क्या है भाई आपका दैनिक जीवन में रसायन वाली जो चैप्टर है उसका है। ठीक है, तो चलो भाई पहला क्वेश्चन, विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम तथा सूत्र लिखकर उसके कोई दो, दो उपयोग बताइए। मैं पहले उपयोग को बता दूंगा विरंजक चूर्ण क्या है। गर्मियों के दिन में, सॉरी बरसात के दिन में, गर्मी अभी जो चल रही है, चलने वाली है, बरसात के दिन में क्या होता था, जो कुआं है या फिर जो हैंड पंप है वो वहां का पानी जो है गंदा हो जाता था। कैसे?
भाई गर्मी गर्मी के दिन में क्या होता है, कड़ाके की धूप रहा होगा, फिर अब आती है ठंड ठंड बरसात, तो कड़ाके के ठंड, कड़ाके के धूप, कड़ाके के बरसात, है ना, तीनों मौसम दिख रहा है। मैं कहाँ गया था? गर्मी, गर्मी में पूरा सूखा था, गर्मी के बाद आया बरसात, बहुत पानी आया, पानी आने के बाद क्या हुआ, पूरा अर्थ पृथ्वी में पानी पानी लबालब भर जाने के कारण क्या होता है, जो पानी का जो तल है, है ना, हिस्सा, वहां से गंदगी भी निकलना चाहते हैं। फिर गंदगी चालू होती है, फिर वो क्या होता है, वो कहीं ना कहीं आपके पीने वाला जो पानी है उसको अफेक्ट कर देता है, नुकसान पहुंचा देता है। फिर क्या होता है, उसको आप कुआं या फिर हैंडपंप से आपको प्राप्त होता है, जो कि स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। तो उसको दूर करने के लिए क्या किया जाता है, विरंजक चूर्ण डाला जाता है, ताकि क्या हो, वो जो गंदगी वो तली में बैठ जाए और आप साफ पानी यूज कर सके। ये हुआ पहला यूज। मतलब ये बोल सकते हो कि बरसात के दिनों में पानी में विरंजक चूर्ण को किस लिए, कीटनाशक के लिए यूज किया जाता है। साथ ही साथ विरंजक चूर्ण का उपयोग कपड़ों, कपड़ कहाँ पर वस्त्र उद्योग होता है वहां ना कपड़ा को साफ करने के लिए या फिर विरंजन के लिए, चमकाने के लिए भी उसका यूज किया जाता है। ये हुआ उपयोग। अब मैं बात करूंगा उसके रासायनिक नाम तथा उसके सूत्र के बारे में। जैसा कि एमसीक्यू में हमने डील किया था, एक दो नंबर का क्वेश्चन पूछा ही जाता है। हमें क्या पता चला था भाई विरंजक चूर्ण क्या होती है। विरंजक चूर्ण जो है क्या होती है, विरंजक चूर्ण जो है 2022 में पूछा गया था, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड होती है। क्या होती है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, कैल्शियम ऑक्सीजन बीच में क्लोराइड, ये उसका रासायनिक सूत्र है, ये उसका रासायनिक नाम। ठीक है, अब इसको देखो यहां तक तो पूछा गया था, ठीक है सर, बनाते कैसे ये भी पूछ दिया, तो वो भी जानकारी होना जरूरी ना, तो इसको भी देख लेते हैं कि इसको बनाया कैसे जाता है। विरंजक चूर्ण का उत्पादन, तो हम देखेंगे विरंजक चूर्ण है उसको शुष्क बुझे हुए चूने, बुझे हुए चूने के ऊपर में क्लोरीन गैस को प्रवाहित करने पर आपको मिल जाता है विरंजक चूर्ण। क्लोरीन गैस कैसे प्रवाहित करते होंगे भाई, रिएक्शन कराए होंगे ना भाई, तभी तो मिलेगा। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड दिख रहा है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्लोरीन गैस आपस में रिएक्ट करेगा, देखो भाई कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड बन गया, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड और साथ में H2O गैस मुक्त कर देगा। तो इस प्रकार आपको क्या मिल जाती है, विरंजक चूर्ण प्राप्त हो जाती है। ठीक है बच्चों, समझ में आया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि पूछा गया था कहा भाई, 2017 पूछा गया था एबीसी तीनों सेट में। तापानुशीतन किसे कहते हैं? तापानुशीतन, ताप और अनुशीतन, शीतन मतलब ठंडा, ताप मतलब गर्म। अब इसका आंसर क्या होगा सर, देखते हैं। कांच की वस्तुओं को बनाते समय अचानक ठंडा करने पर वे टूट जाती है। अब देखो दिमाग लगाओ सर, कांच के वस्तु है उसको मैं ठंडा भी करूंगा वो टूट भी जाता है, मतलब कहना क्या चाह रहे हो आप? तो भाई कांच की जो वस्तु है उसको बनाते समय क्या करते हैं, अचानक ठंडा करने पर, अब देखो कांच के जो काम कर रहे हो पहले से आप देखो उसका जो काम करोगे कांच की वस्तु को ना, तो उसको हीट देकर काम किया जाता है, कटिंग वटिंग किया जाता है, जो भी किया जाता है, जैसा भी किया जाता है, वो प्रोसेस होता रहता है, है ना। कांच की वस्तुओं को बनाते समय अचानक ठंडा करने पर टूट जाती है, इसे टूटने से बचाने के लिए धीरे धीरे ठंडा किया जाता है। देखो ये सेंटेंस देखना इंपॉर्टेंस है। जनरली वो सब काम होता रहता है तो हीट का उपयोग किया जाता है, या फिर कांच की वस्तु इतना वो रहते हैं ठोस कठोर कि उसको जब कुछ कटिंग करते हैं या फिर उसमें काम करते हैं तो वो ऑटोमेटिक हीट जनरेट कर लेता है या फिर गर्म होने लग जाता है।
अब वो गर्म भी होता है, ये सब भी होने लगता है, तो इससे क्या पता चलता है कि सर उसको अब क्या करना है, गर्म हो गया तो तभी तो बात चलेगी ना, उसको अचानक ठंडा करना है, उसको ठंडा किया जाता है, तो अचानक से आप उसको पानी में नहीं डुबा सकते। अब तालाब में थोड़ा डाल दोगे, समुद्र में थोड़ा डाल दोगे कांच को लेके, है ना, क्योंकि आपको धीरे धीरे यूज तो करना है। अब उसको क्या करोगे, धीरे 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 ठंडा करोगे, मतलब 10 मिनट, 15 मिनट, 25 मिनट, 1 घंटा, 2 घंटा, 3 घंटा, 4 घंटा तक उसको छोड़ दे रहो, वो नेचुरल स्टेट में, वातावरण की स्टेट में आएगा, ऑटोमेटिक ठंडा हो जाएगा। इस प्रक्रिया को ही क्या बोलते हैं भाई, धीरे धीरे ठंडा करना ही क्या कहलाता है भाई, तापानुशीतन कहा जाता है, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2 नंबर के आएगा। बात समझ में आई, बात समझ में आई यहाँ तक इजी भाई, तापानुशीतन, ठीक है। क्लिंकर को परिभाषित कीजिए। अच्छा, ये क्लिंकर आ गया, अब ये क्लिंकर क्या होता होगा सर, इसका संबंध किससे होता होगा भाई? अब हम इस चैप्टर में पानी, नमक, खाने का सोडा, पीने का सोडा, धावन सोडा सब तो पढ़ लेंगे, ठीक है सर। साथ ही साथ हमें सा-, साबुन के बारे में जानकारी लेना है, और मैं अब जिक्र किया था जिप्सम का और प्लास्टर ऑफ़ पेरिस का। अब जिप्सम भी डिस्कस किया था, प्लास्टर ऑफ़ पेरिस भी डिस्कस किया था, इसका संबंध किससे है? इसका संबंध कहीं ना कहीं है आपके सीमेंट से। अब ये सीमेंट से है सर, तो सीमेंट से ही क्वेश्चन बना है क्लिंकर। अब ये क्लिंकर क्या है? भट्टी से प्राप्त सिलिकेट और एल्यूमिनेट का मिश्रण छोटे-छोटे कंकड़ों के रूप में प्राप्त होता है, जिसे क्लिंकर कहते हैं, ठीक है। अब सिलिकेट, अब सिलिकेट और सीमेंट ये सब में यूज होने वाली चीजें है भाई, क्लिंकर का यूज होता है, है ना। अब देखो क्या बोल रहा है, भट्टी से प्राप्त सिलिकेट और एल्यूमिनेट का मिश्रण छोटे-छोटे कंकड़ों के रूप में प्राप्त होता है। अब जब मैं बात करूंगा कांच, कांच का उत्पादन और मतलब बनते कैसे हैं और सीमेंट के बारे में जब बात करूंगा तो और इस चीज को और अच्छे से समझाऊंगा आपको। लेकिन ये याद रखिए डेफिनेशन के रूप में कि क्लिंकर, क्लिंकर है ना, भट्टी से प्राप्त सिलिकेट, सिलिकेट और एल्यूमिनेट के जो छोटे छोटे टुकड़े हैं, सिलिकेट सिलिका वाला और एल्यूमिनेट एल्यूमिनियम का, दोनों का छोटा छोटा टुकड़ा है, उसको आपस में मिश्रण करके रख दिया जाता है, उसे ही क्या बोलते हैं भाई, क्लिंकर कहा जाता है, ठीक। तो ये दो दो नंबर का क्वेश्चन समझ में आया भाई, ज्यादा टफ आता ही नहीं इससे, आधा ज्यादा क्वेश्चन जो है हाइड्रो, हाइड्रोजन के, सॉरी हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न से बहुत सारा क्वेश्चन आ जाता है। अगर उससे नहीं आता तो इससे भी ऑप्शन में दे दिया जाता है, जो कि बहुत ही हलवा और सस्ता क्वेश्चन रहता है भाई, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं भाई। जल का अनुसूत्र लिखिए। हर वो स्टूडेंट जो नौवीं पास आउट है, जो दसवीं में आया है, वो पूरा बता देगा भाई जल का अनुसूत्र क्या होता है। ये नहीं जानते क्या बच्चों, बताओ। एच टू, एच कितने बार है? दो बार। ऑक्सीजन कितने बार है? एक बार। ये दोनों मिला के क्या बना दिया? एच टू ओ। ये तो बचपन से पढ़ते आए हो भाई, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बताने की जरूरत नहीं है। मनुष्य के शरीर में कितना परसेंट जल पाता है बताओ भाई। हम बचपन से सुनते आए हैं पानी पिया करो, हमारे शरीर में पानी बहुत ज्यादा होती है, पानी इतना परसेंट होती है। बताओ भाई कितना परसेंट होती है? आंसर देख लो, जल का सूत्र H2O होता है। मनुष्य के शरीर में लगभग सत्तर परसेंट जल पाया जाता है। पृथ्वी में भी वैसे जल पाया जाता है। हर जगह पानी पानी है, बशर्ते पीने योग्य पानी कम मिलती है, है ना। इस कारण से लोग आज बड़े बड़े ब्रांड से पानी पी पी के खरीद रहे हैं, है ना, पीने के लिए खरीद रहे हैं। ठीक है, तो ये इजी क्वेश्चन भी इससे पूछा जा सकता है, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन में से एक है। अब चलते हैं थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीज में, क्या वो बात करेंगे, कुछ महत्वपूर्ण यौगिकों के रासायनिक नाम तथा सूत्र। जब जिसमें देखिए जिप्सम, जिप्सम क्या होता है, ये होता है कैल्शियम सल्फेट। या, याद रखना, दो नंबर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। क्या होता है भाई, कैल्शियम सल्फेट, जिसका सूत्र क्या होता है बच्चों, C A S O four और दो अणु जल का। ये याद हुआ जिप्सम, तुरंत याद कर लेना आप किसके बारे में, प्लास्टर ऑफ़ पेरिस के बारे में। ये होता है क्या सर, कैल्शियम, बताओ भाई, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, है ना, हेमीहाइड्रेट। फार्मूला बताओ भाई, C A S O, C A S O four, C A S O four और हेमी है मतलब आधा जल। बात समझ में आई, यहां तक समझ में आई। अब कपड़ा धोने सोडा, ये क्या होता है भाई, कपड़ा धोने सोडा, धावन सोडा बोलते हैं जिसे। ये सब फार्मूला क्या होगा बच्चों, sodium carbonate, N A two C O three. यहां तक समझ में आई बात, क्लियर हुई है ना। N A two C O three मैं एमसीक्यू भी डील किया था भाई इसको, फिर भी इंपॉर्टेंट है करके मैं बता रहा हूं आपको। धावन सोडा जिसे क्या बोलते हैं, रासायनिक सूत्र क्या है, रासायनिक नाम सोडियम कार्बोनेट। यहां पर लिखना था मेरे को, चलो लिख ही देता हूं सोडियम। चलो नेक्स्ट मैं जब स्लाइड लूंगा ले लिख लूंगा। खाने का सोडा क्या होगा, sodium bicarbonate, N A H C O three. चलो मैं यहां पर लिख देता हूं N A H C O three, N A two C O three. Confuse नहीं होना। ये होता है आपका धावन सोडा, क्या बच्चों, धावन सोडा सर। और ये बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा, इसे क्या बोलते हैं sir, sodium bicarbonate, sodium bicarbonate, और इसको सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट। बात समझ में आई बच्चों? ये है आपको दिला दिया दो नंबर, ठीक, दो नंबर का क्वेश्चन हो गया, ठीक, समझ में आया। तो ये आपको याद रखना है, जिप्सम का क्या होता है फार्मूला, जिप्सम का सूत्र क्या होती है और रासायनिक नाम क्या होती है।
प्लास्टर ऑफ़ पेरिस क्या होती है, विरंजक चूर्ण भी क्या होता है, ये सब के बारे में बता दिया बच्चों। ठीक, समझ में आया अच्छे से। अब मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे किसके बारे में, हम डिस्कस करेंगे जो आपके बड़े क्वेश्चन हैं, जो चार नंबर के आने वाले हैं क्वेश्चन, उस पर हम डिस्कशन करेंगे बच्चों। ठीक है, तो आज के लिए हम इतना ही करते हैं भाई। हमारा एग्जाम सीरीज चल रहा है, इसी कड़ी में हम जो है पहुंचने वाले हैं अंतिम अंतिम लड़ाई लड़ने वाले हैं रसायन शास्त्र का। उसके बाद हम चलेंगे biology पोर्शन में, jeev vigyan पोर्शन में, फिर हम पहुंच जाएंगे आपके मिशन 2023 के समाप्ति की ओर। ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।